नमस्कार मित्रों, आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का आने वाला दो दिन यणी की 25 और 26 अक्टूबर का दिन कैसा वीतेगा इन दो दिनों के दोरान आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले दो दिनों का अनोखा टोटका है जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदर हो जाएगा तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें अब हम आगे बढ़ते हैं मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके सिक्षा के बारे में आपके पढ़ाई लिखाई के बारे में दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आने वाले दो दिनों के दौरान सिक्छा के छित्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना होगा क्योंकि आने वाले समय के दोरान अगर आप सिक्छा का दुरुपयोग करते हैं तो आपका शमय आपका भाग्य आपका शाथ नहीं देगा वैसे अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें तो दामपत्ते जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय सामानने रहेगा मित्रों आने वाले समय से पहले अगर आपके दामपत्ते जीवन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या था तो उस पड़े सानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा वैसे अगर आपके घर पड़ीबार की बात करें तो घर पड़ीबार के दृष्टी कोन से आपका शमय सामाने तोर पे बहुत जियादा बेहतर और सांदार है दोस्तों आने वाले दो दिनों के दोरान अगर आपके जीबन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या रहता है तो उस पड़े सानी में सबसे पहले आपके घर पड़ीबार के लोग आपकी सहायता करेंगे आपका सपोर्ट करेंगे और इस कारण से आपका आने वाला श के दोरान आपको अपने खर्चे पर अपने फिजूल खर्ची पर ध्यान देना होगा कंट्रोल करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दोरान अगर आप अपने फिजूल खर्ची पर अपने फालतू के खर्चों पर ध्यान नहीं देते हैं तो आपका शमय आपका भाग्य आप आपका शाथ नहीं देगा इस बात को आप याद रखें तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दो दिनों के दोरान किस उपाई को आजिमाने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदार होगा मित्रों टोटका बहुत ही जयादा सामानी है आने वाले शमय के दोरान आप अशनान ध्यान करने के बाद महादेब के सिबलिंग पर जल चड़ाएं अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदार हो जाएगा तो यही था आपके आने वाले दो दिनों का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी आराम